Very good afternoon my friends, welcome back to my channel. I hope आप लोग को वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो please like share and subscribe करना ना भूलिए। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम लोग बात करने वाले हैं High Availability की। High Availability क्या होता है, क्यों हम लोग इसका यूज़ करते हैं, ये सारा कुछ इस वीडियो में देखने वाले हैं। बेसिकली इस वीडियो में हम लोग Theory पार्ट कवर करने वाले हैं एंड अपकमिंग वीडियो में इसका लैब पार्ट भी हम लोग देखने वाले हैं, कैसे हम लोग firewall पे इसको कॉन्फ़िगर करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग बात कर रहे हैं High Availability के Theory के बारे में। तो High Availability बेसिकली होता क्या है, तो it is a design approach and practice. या एक प्रकार का डिजाइन है या अप्रोच बोल सकते हैं या फिर मतलब कि बेस्ट प्रैक्टिस आदत बोल सकते हैं। ये एक प्रकार का ऐसा मतलब ये है that ensure system and services are available with minimal down time and interruption. मतलब कोई भी तरह का रिसोर्स है उसको क्या करता है, मिनिमम डाउन टाइम के साथ मैक्सिमम टाइम के लिए अवेलेबल कराता है। उस डिजाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, High Availability बोलते हैं। ये किस किस सिचुएशन में काम करता है, ये प्लान्ड आउटेज और अनप्लान्ड आउटेज दोनों तरह के आउटेज में काम करता है। मतलब कि मान लीजिए कोई अनएक्सपेक्टेड डाउन आ गया, डाउन टाइम आ गया, उसमें भी ये वर्क करेगा। और आप क्या कर रहे हो, अगर प्लान करके कुछ डाउन कर रहे हो उसमें भी ये वर्क करेगा। बेसिकली होता क्या है, इसमें हम लोग एक और एक, जैसे मैं इस इसके थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ। ये जो मेरा नेट मैंने एक टोपोलॉजी ले रखा है, इसमें क्या है, ये मेरा मान लीजिए कि एक नेटवर्क है और इसके लिए मैंने एक firewall लगा रखा है और उसी का मैंने क्या एक रिडंडेंसी रिडंडेंट firewall लगा रखा है। तो अगर ये जैसे देख लीजिए इसका Priority हंड्रेड है, मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये हंड्रेड Priority क्या होता है, ये सब मैं आगे डिटेल में बताने वाला हूँ। मान लीजिए कि ये मेरा मतलब एक्टिव firewall था और ये डाउन चला गया, तो ये जब डाउन जाएगा तो ऑटोमेटिकली क्या करेगा, जो हमारा सेकेंडरी firewall है वो टेक ओवर कर लेगा, सारे सेशंस और सारे ट्रैफिक का टेक केयर करने लगेगा। तो इस केस को हम लोग क्या बोलते हैं, बेसिकली High Availability बोलते हैं। इस firewall के एब्सेंस में दूसरा firewall वर्क करने लगा, उस केस को हम लोग क्या बोले, ये हमारा एच ए firewall था और ये क्या हो गया, बाद में एक्टिव हो गया और हमारे ट्रैफिक को हैंडल करने लगा। तो ये था एच ए। अभी और भी है एच ए। अब एच ए यूज करते हैं तो हमें और क्या क्या मतलब ये मिलता है। तो एच ए यूज करते हैं तो हमारा क्या होता है, अप टाइम एंड अवेलेबिलिटी क्या होता है, इंप्रूव हो जाता है। हमारा रिसोर्स जो होता है मैक्सिमम टाइम के लिए अवेलेबल होता है। हमारा रिलायबिलिटी एंड रिडंडेंसी क्या होता है, इनहेंस हो जाता है। सिंप्लीफाइड मैनेजमेंट, सिंप्लीफाइड मैनेजमेंट क्यों, क्योंकि आपको टेंशन नहीं रहता है कि अगर एक मतलब कि मेरा नेटवर्क डाउन जाता है या कोई एक पर्टिकुलर रिसोर्स डाउन जाता है तो उस केस में हम लोग कैसे मतलब कि नेटवर्क को हैंडल करेंगे, उसका टेंशन आपको नहीं रहता है। क्या होता है, ऑटोमेटिकली वहाँ पे जो रिडंडेंट ये रहता है, हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर कुछ भी होता हो सकता है एच ए में, वो क्या करता है, टेक केयर करने लगता है अगर प्राइमरी डाउन चला जाता है उस केस में। स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाता है, ये तो आपको मैंने बताया ही था कैसे स्टेबिलिटी इंक्रीज होता है कि क्योंकि हमारा रिडंडेंट डिवाइस ऑलरेडी अवेलेबल रहता है। जब हमारा स्टेबिलिटी इंक्रीज होता है तो परफॉर्मेंस जो होता है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाता है। और जो हमारा HA है वो इट कैन बी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों के फॉर्म में ये हो सकता है, ठीक है। और जब हम लोग HA यूज़ करते हैं तो उससे हमें क्या मिलता है, मैंने ऑलरेडी आपको बताया, रिलायबिलिटी, स्केलेबिलिटी, ये सारा कुछ मैंने ऑलरेडी कवर किया। अब हम लोग बात करते हैं कुछ टाइप्स ऑफ HA की। तो अगर हम लोग स्विच में बात करें तो स्विच में आपको अपलिंक्स मिलेंगे। दो स्विच को कनेक्ट करने वाले लिंक को हम लोग क्या बोलते हैं, अपलिंक बोलते हैं। तो वहाँ पे अगर आप चेक कीजिएगा तो वहाँ पे भी मोर देन वन लिंक होता है। अपलिंक में भी हम लोग क्या एक या एक से ज़्यादा लिंक यूज करते हैं। तो जो एक से ज़्यादा लिंक यूज करते हैं तो उसको क्या HA में बोल सकते हैं। ईथर चैनल यूज कर सकते करते हैं हम लोग स्विच में, जिसमें क्या more than one interface use होता है, तो वो भी क्या HA का ही एक टाइप है। किसमें, स्विच में। अगर राउटर में बात करें तो हम लोग H S R P, V R R P, G L B P, ये स्विच में भी कहीं कहीं यूज होता है। तो ये हो गया एक Type of HA हो गया। अगर हम लोग डेली लाइफ का बात करें तो डेली लाइफ का मैंने बताया आपको क्या कि अगर आपके हम लोग क्या करते हैं, एक एग्जांपल ले लेते हैं अपने घर में बिजली की। बिजली जब तक अवेलेबल रहती है, जो बिजली विभाग के द्वारा मतलब ये होती है, तो जब तक अवेलेबल रहती है तब तक ठीक है। बट उसके अलावे भी हम क्या करते हैं, आजकल कई घरों में आप देखेंगे, कई क्या 90% घर में देखेंगे आप इन्वर्टर यूज हो रहा है या सोलर सिस्टम यूज हो रहा है। तो वो क्या करता है, जब भी बिजली विभाग बिजली कट करता है तो उस पर्टिकुलर टाइम के लिए हमारा क्या होता है, सोलर सिस्टम या जो हमारा मतलब कि ये इन्वर्टर होता है वो क्या करता है, टेक केयर करता है कि हमारे घर में बिजली की कमी ना हो। क्या करते हैं हम लोग, सोलर सिस्टम से वो ये ले लेते हैं, मतलब कि बिजली आपूर्ति कर लेते हैं, या फिर क्या करते हैं इन्वर्टर से आप बिजली आपूर्ति कर लेते हैं। तो उसको भी हम लोग क्या बोल सकते हैं, HA बोल सकते हैं, High Availability बोलते हैं। बेसिकली वो क्या कर रहा है, रिसोर्स को अवेलेबल ही तो करा रहा है मैक्सिमम टाइम के लिए। आप ये भी बोल सकते हैं कि अगर आपको एक सिटी से दूसरे सिटी जाना है, मान लीजिए कि दिल्ली से बैंगलोर जाना है, ठीक है, दिल्ली से बैंगलोर जाना है, तो आप क्या कर सकते हो, मल्टीपल आपके पास ऑप्शन है। या तो आप फ्लाइट ले सकते हो, फ्लाइट अगर पसंद नहीं है तो आप ट्रेन ले सकते हो, ठीक है। ट्रेन ट्रेन से अगर नहीं जाना चाहते हो तो क्या करोगे, बस से चले जाओगे। फ्लाइट में क्या, फ्लाइट में भी क्या है, आप गो आई बी क्या बोला जाता है, इंडिगो का फ्लाइट ले लोगे या विस्तारा का फ्लाइट ले लोगे। तो इन सारे चीज़ों से क्या होता है, ये सारे चीज़ हमारे रिसोर्स को अवेलेबल कराती है मैक्सिमम टाइम के लिए। तो इसे भी हम लोग HA के रूप में जान सकते हैं, ठीक है। जैसे घर में और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, ये आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसे सर्वर में हम लोग क्लस्टरिंग करते हैं, ठीक है, और और अगर किसी कंपनी में बात करें तो जब हम लोग इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का ये करते हैं, लिंक लेते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, बेटर परफॉर्मेंस के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक से ज़्यादा कंपनी का आईएसपी लेते हैं। उसमें उस केस में क्या होता है कि अगर हमारा ए, एक आईएसपी डाउन चला गया, मान लीजिए कि हमने दो आईएसपी ले रखे हैं यहाँ पे, मैंने क्या किया, एक मेरा कंपनी है उसमें मैंने दो आईएसपी ले रखे हैं, ये आईएसपी वन हो गया, ये आईएसपी टू हो गया। तो अगर मेरा आईएसपी वन डाउन जाता है किसी केस में, तो उस केस में क्या हो जाएगा कि हमारा जो आईएसपी टू है वो टेक केयर कर लेगा, मतलब कि हमारे रिसोर्सेस को अवेलेबल रखेगा प्राइमरी डाउन जाने के बाद भी। अब बेसिकली क्या होता है, किसी भी कंपनी में आप जाओगे तो प्राइमरी जो लिंक रहता है वो मतलब कि उसका बैंडविड्थ जो होता है वो अच्छा खासा होता है, और जो सेकेंडरी लिया गया रहता है वो सिर्फ बैकअप के लिए रहता है, तो बैकअप वाले का बैंडविड्थ हमेशा कम रहता है। ये तो था HA। जैसे हम लोग इस पिक्चर में देखेंगे, अगर आप इस पिक्चर में देख रहे हो तो ये एक छोटा सा डिवाइस है, ये एक FortiGate का firewall है। इसमें भी देखो हम लोग क्या कर रहे हैं कि दो पावर सप्लाई यूज कर रहे हैं। ये भी क्या हो रहा है, ये भी एक HA का ही टाइप है। बेसिकली अगर ये वाला डाउन चला गया तो ये डिवाइस क्या होगा, डाउन नहीं होगा, ये क्या होगा, सेकेंडरी जो हमारा पावर सप्लाई है उससे चलता रहेगा। तो ये है HA का टाइप, और क्यों यूज करते हैं वो भी आपको पता चल गया। अब High Availability in FortiGate, जब High Availability in FortiGate का हम लोग बात करते हैं तो FortiGate में High Availability क्या होता है, सबसे पहले तो it required it require in system where there is high demand for service availability with less down time. ये मतलब FortiGate में भी High Availability की क्या आ, कौन सी जरूरत पड़ती है, क्यों हम लोग यूज करते हैं, तो वही सेम सब जगह आप देखोगे तो वही केस है। क्यों हम लोग HA यूज करते हैं, तो अवेलेबिलिटी जो हमारी रिसोर्सेस है उसकी अवेलेबिलिटी क्या होती है, हाई रहनी चाहिए एंड डाउन टाइम लेस रहनी चाहिए। उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, FortiGate में भी HA use करते हैं। To deploy HA for FortiGate, we need two FortiGate firewall, two or more FortiGate firewall, दो या दो से ज़्यादा भी हम लोग यूज कर सकते हैं। जब भी आप HA configure करते हो तो मिनिमम आपको टू फायरवॉल्स चाहिए, टू से ज़्यादा भी आप ये कर सकते हो। और उसको क्या करना रहता है, सेम ग्रुप में हम लोग को प्लेस करना रहता है। अब सेम ग्रुप का मतलब क्या है मैं दिखा देता हूँ थोड़ा सा। मैंने ऑलरेडी टोपोलॉजी मैंने पुराना ही ले रखा है, मैं अभी डिजाइन करूंगा जब लैब बताऊंगा आपको, मैं जस्ट आपको दिखा देता हूँ कि HA configure कहाँ से होता है। ठीक है, मैं लॉग इन कर लेता हूँ। एंड firewall लॉग इन करने के बाद HA का कॉन्फ़िगरेशन का जब हम लोग बात करेंगे तो HA का कॉन्फ़िगरेशन आपको मिलेगा सिस्टम में जाके, और HA, HA पे क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा Active-Active, Active-Passive. कोई भी मैं एक सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि आपको क्या है सिर्फ ग्रुप नेम दिखाना है। जो भी ग्रुप आप ये कीजिएगा दोनों firewall के लिए, दो या दो से ज़्यादा जितने भी firewall हैं उसके लिए ग्रुप सेम रहेंगे अगर उनको HA में कॉन्फ़िगर करना है तो। ठीक है, ग्रुप नंबर या नंबर या नेम जो भी दीजिएगा आप वो सेम रहेगा दोनों के लिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
फिर क्या होता है, with the help of H A both firewall configuration is synchronized to prevent a single point of failure. अब इसमें होता क्या है, जैसे दो firewall हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं, मैं आपको इस टोपोलॉजी के हिसाब से कॉन्फ़िगर ये करता हूँ। तो मान लीजिए कि ये मेरा Priority 100 है और ये मास्टर firewall है और ये जो है एक्टिव firewall है। तो इसमें होता क्या है कि प्राइमरी में क्या होता है, जब तक ये firewall एक्टिव होता है सारे के सारे ट्रैफिक ये क्या करता है, हमारा जो प्राइमरी firewall है, जो एक्टिव firewall है वो हैंडल करता है। बट किसी भी केस में अगर ये डाउन चला जाता है तो हमारा जो सेकेंडरी firewall है वो क्या करता है, तुरंत ही टेक ओवर कर लेता है और हमारा जो ट्रैफिक है, नेटवर्क है, वो सारी चीज़ों का केयर करने लगता है। अब कैसे करने लगता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, हमने दोनों firewall के बीच में दो लिंक कॉन्फ़िगर कर रखे हैं, H A one and H A two, जिसके थ्रू क्या होता है कि जो भी हमारा कॉन्फ़िगरेशन है, कॉन्फ़िगरेशन एंड सेशन है, वो सारा क्या होता है प्राइमरी से सेकेंडरी में सिंक होते रहता है और ये सारे सेशंस और ट्रैफिक को क्या करता है, एज ए बैकअप अपने पास रखता है। इन केस कभी भी हमारा प्राइमरी डाउन चला जाता है, प्राइमरी firewall, तो ये तुरंत क्या होता है, इसके पास सेशन और जो मतलब कि जो भी ट्रैफिक है वो ऑलरेडी क्या होते हैं, स्टोर्ड होते हैं। वो क्या करता है, वो जो भी मतलब कि ये सिंक हुआ था प्राइमरी से सेकेंडरी में, वही सेम ये यूज करके और क्या होता है, हमारे नेटवर्क का जो ट्रैफिक होता है वो हैंडल करने लगता है, सेशंस को हैंडल करने लगता है और हमारे सर्विस इम्पैक्ट नहीं होती है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब इन दोनों firewall को ये करने के लिए अब कैसे पता चलेगा ये हमारा प्राइमरी firewall है, प्राइमरी firewall को कैसे पता चलेगा कि जो इसके साथ जो मतलब कि पीयर में ये लगा हुआ है, जो मतलब सेकेंड रिडंडेंट डिवाइस लगा हुआ है, वो एक्टिव है कि नहीं, मतलब कि वो रिस्पॉन्स कर रहा है कि नहीं। तो ये लोग क्या करते हैं, आपस में hello and heartbeat message exchange करते हैं, ठीक है। और उस मैसेज से इन दोनों को पता चलते रहता है, सेकेंडरी को पता चलेगा कि प्राइमरी एक्टिव है और प्राइमरी को पता चलेगा कि सेकेंडरी एक्टिव है, ठीक है। मैंने क्या बताया, वही heartbeat connection between firewall peers ensures failover in event. अगर मतलब कि Heartbeat मैसेज रिसीव नहीं हुआ इससे प्राइमरी से, अगर Heartbeat मैसेज रिसीव नहीं हुआ सेकेंडरी को, तो ये क्या समझेगा कि प्राइमरी डाउन चला गया और वो अपने आप को एक्टिव बना लेगा, ठीक है, यही लिखा हुआ है। H A pair use H A link to synchronize data and maintain state information, वही मैंने बताया, ये जो एच ए लिंक है, एक बार मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ, काफ़ी ये हो गया है। हाँ, तो ये जो हमारा एच ए लिंक है, इसी को क्या करते हैं दोनों firewall क्या करते हैं, कॉन्फ़िगरेशन और जो स्टेट है उसको आपस में सिंक करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। अब एच ए पेयर का प्री रिक्विजिट्स क्या है, प्री रिक्विजिट्स की बात कर लेते हैं क्योंकि ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट ये है। तो जब भी आप दो आ, सबसे पहले तो जब भी आप एच ए कॉन्फ़िगर करने जाते हैं वहाँ पे क्या नीड है, पेयर, मिनिमम पेयर चाहिए, मिनिमम टू फायरवॉल्स चाहिए, ठीक है। और दोनों फायरवॉल्स के क्या होने चाहिए, मॉडल नंबर सेम होने चाहिए, हार्डवेयर सेम होना चाहिए और उसका जो फोर्टी ओ एस है, जो मतलब कि सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर भी सेम होना चाहिए।
दोनों क्या होने चाहिए, up to date on the application URL and threat database, और दोनों अपडेट होना चाहिए और दोनों सेम इसमें अपडेट होना चाहिए, ठीक है। दूसरा नंबर क्या है, उसके बाद क्या है, to setup HA model, to setup HA mode the same type of interfaces required, make sure not using DHCP और ट्रिपल पीओई। डीएचसीपी और ट्रिपल पीओई क्या है, ये एक टाइप ऑफ डीएचसीपी में बेसिकली ऑटोमेटिक आईपी और ये वो मिल जाता है, ठीक है। और पीओई भी एक क्या है, एक टाइप ऑफ इंटरफेस है जो हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं। तो जो हमारा इंटरफेस होना चाहिए वो इस मोड में नहीं होना चाहिए, डीएचसीपी या ट्रिपल पीओई में नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए, मतलब कि मैनुअली आपको इंटरफेस कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, अब सारे चीजें तो सेम होनी चाहिए दोनों firewall में, बट दो चीजें सेम नहीं होनी चाहिए। एक तो होस्ट नेम, होस्ट नेम क्या होना चाहिए, दोनों का डिफरेंट होना चाहिए, और प्लस Priority. Priority पे क्या होता है, Priority जो आपका मतलब Priority ज्यादा रहेगा वो firewall as a active work करेगा, मास्टर वर्क करेगा, और जिसमें Priority क्या कम होगा उसमें क्या होगा, वो firewall क्या करेगा, secondary as a secondary work करेगा और वो एज ए स्लैब वर्क करेगा, ठीक है। मास्टर एंड स्लैब आपने पढ़ा होगा बहुत सारे जगह। तो ये थे HA के प्री रिक्विजिट्स। अब हम लोग FortiGate firewall के HA मोड्स के बारे में बात करते हैं। तो दो टाइप के HA मोड्स होते हैं। सबसे पहले तो Active-Passive, जो मतलब 99% केसेस में क्या होता है, हमारा कॉन्फ़िगर होता है। उसमें होता क्या है, एक firewall जो होता है, जो प्राइमरी firewall होता है, जो हमारा मास्टर firewall होता है, वो क्या होता है, सारे हमारे ट्रैफिक्स का केयर करता है। और जब ये प्राइमरी firewall किसी भी कारण से डाउन चला जाता है तो वो सारे जो भी सेशंस होते हैं, जो भी मतलब कि नेटवर्क के स्टेट्स होते हैं, वो सारे HA के थ्रू हमेशा कॉन्फ़िगर्ड होते रहते हैं हमारे, सॉरी सिंक होते रहते हैं हमारे सेकेंडरी से और स्लैब firewall से। एंड जैसे ही ये डाउन जाता है तो सेकेंडरी क्या करता है, टेक केयर करने लगता है। मतलब एक टाइम में एक ही firewall वर्क करता है। इसमें क्या कर सकते हैं हम लोग, लोड बैलेंस अचीव नहीं कर सकते हैं। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, लोड बैलेंस अचीव नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, High Availability के लिए यूज होता है। और ये जो हमारा H A one and H A two use होता है वो मैंने बताया था आपको किसके लिए, कॉन्फ़िगरेशन सिंक के लिए और एक दूसरे के लिए, मतलब कि जानने के लिए कि हमारा पीयर एक्टिव है या नहीं, मतलब कि हमारा जो एच ए पेयर firewall है वो एक्टिव है कि नहीं, रिस्पॉन्स कर रहा है कि नहीं, उसके लिए। Active passive one firewall actively manage traffic while other is in sync. मैंने यही बताया आपको, पहला firewall क्या करता है, ट्रैफिक को हैंडल करता है, और दूसरा क्या करता है, पहले के साथ सिंक में रहता है कि कभी भी पहला डाउन गया तो सेकेंडरी क्या करेगा, टेक ओवर कर लेगा। Active passive does not increase session capacity और नेटवर्क थ्रूपुट इन firewall. क्यों इंक्रीज नहीं करेगा, क्योंकि एक टाइम पे एक ही firewall एक्टिव होता है, सेकेंड firewall वर्क नहीं करता है।
अब चलिए चलते हैं, ये तो था हमारा Active-Active. अब आते हैं, सॉरी Active-Passive था वो पहला वाला। अब आते हैं Active-Active पे। Active-Active में क्या होता है, जब भी हम लोग Active-Active की बात करते हैं तो Active-Active में क्या होता है, एक मिनट मेरा हुआ नहीं, मैं इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर देता हूँ बेड कि हम लोग इसका स्नैप ले सकें। हाँ, तो हम लोग क्या बात कर रहे थे, हम लोग बात कर रहे थे Active-Active. जब भी हम लोग Active-Active की बात करते हैं तो Active-Active सबसे पहले बहुत कम यूज में आता है। आप देखोगे किसी भी मतलब कि इसमें नेट ऑर्गेनाइजेशन में बहुत कम जगह आपको Active-Active HA का सेटअप मिलेगा। क्यों? क्योंकि Active-Active क्या होता है, एक तो इसमें दोनों फायरवॉल्स क्या करते हैं, भाग लेते हैं, दोनों फायरवॉल्स ट्रैफिक हैंडल करते हैं। अब एक चीज और बता दूं मैं, ये लोड बैलेंस प्रोवाइड करता है बट ओनली टीसीपी सेशंस के लिए, ठीक है। टीसीपी सेशन मैनेज करता है, जो टीसीपी सेशन यहाँ रहेगा वो टीसीपी सेशन क्या करेगा, प्राइमरी firewall क्या करेगा, ये कर देगा सेकेंडरी firewall को भी, सेकेंडरी firewall भी टीसीपी सेशन हैंडल करेगा। बट अदर जो हमारे सेशंस होते हैं जैसे यूडीपी, आईसीएमपी, मल्टीकास्ट, ब्रॉडकास्ट, ये सारे ट्रैफिक्स क्या होते हैं, सारे हमारे प्राइमरी firewall को ही हैंडल करना पड़ता है, ठीक है। It it fail over protect it failover protection for all I ICP sessions but not for sorry TCP sessions but not for UDP, ICMP, multicast, broadcast. अगर आप Failover भी कर रहे हो तो उसमें क्या होगा, सिर्फ टीसीपी सेशन के लिए Failover होगा, बाकी सारे सेशंस के लिए Failover नहीं होगा। तो ये क्या उतना यूजफुल भी नहीं दिख रहा है। सिर्फ टीसीपी सेशन के लिए, सिर्फ टीसीपी सेशन के लोड बैलेंसिंग के लिए कोई भी ऑर्गेनाइजेशन इतने पैसे खर्च नहीं करेगी कि वो दो फायरवॉल्स को HA में यूज करे और उसके बीच में क्या हो, सिर्फ टीसीपी सेशंस का ये हो, मतलब लोड बैलेंसिंग हो, बाकी सारे सेशंस को हमारा प्राइमरी firewall ही हैंडल कर रहा है। तो ऐसा सेटअप बहुत ही कम देखने को मिलता है। बट ये है Active-Active, जिसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, टीसीपी सेशंस का लोड बैलेंसिंग कर सकते हैं। मतलब कि जितने भी फायरवॉल्स उस HA में रहते हैं वो सारे टीसीपी सेशंस को अपने आपस में डिवाइड कर लेते हैं। बट अदर फायरवॉल्स क्या होता है, प्राइमरी जो हमारा एक्टिव ये रहता है firewall होता है, वही अदर ट्रैफिक्स को हैंडल करता है, जैसे UDP, ICMP, multicast and broadcast. तो ये था, था Active-Active. आगे चलते हैं और क्या है, Active-Active हमारा हो गया, ठीक है। अब high availability links, high availability links में क्या आता है, बेसिकली मैंने आपको बताया ही था, दो लिंक होते हैं, H A one and H A two. H A one के थ्रू क्या होता है, जो हमारा हेलो Heartbeat सारा एक मैसेज एक्सचेंज होता है, एंड HA का स्टेट इंफॉर्मेशन भी क्या होता है, एक्सचेंज होता है, ठीक है। फिर क्या होता है, दोनों डायरेक्टली, अगर दो firewall, अगर ये दोनों firewall डायरेक्टली कनेक्टेड हैं तो यहाँ पे क्या हम लोग क्रॉसओवर केबल का यूज करते हैं, ठीक है।
क्रॉसओवर को केबल आपने cross cable and straight cable के बारे में पढ़ा होगा। फिर क्या होता है, it is also use to exchange management plane sync for routing and user ID info. ये routing and user ID info Ethernet interface होते हैं, ठीक है, ईथरनेट इंटरफेस होते हैं। और ये टीसीपी सेशंस ये नहीं करते हैं, मैं आपको दिखा दूं ईथरनेट इंटरफेस जो होते हैं। अब ईथरनेट इंटरफेस में इसमें कितने तरह के ये आते हैं, पैकेट्स आते हैं, तो ये चार तरह के पैकेट्स आते हैं। जैसे double eight zero X double eight nine zero अगर मिलेगा तो ये क्या Heartbeat Messages के लिए ये होता है, ठीक है। अगर zero X double eight nine one मिलेगा तो ये किस में यूज होता है, सबसे पहले ये तो Active-Active में यूज होता है। और ये traffic redistribution for primary to subordinates, मतलब कि प्राइमरी से अदर firewall में ट्रैफिक रीडिस्ट्रीब्यूशन के लिए यूज होता है। अब ट्रैफिक रीडिस्ट्रीब्यूशन मैंने आपको बताया था कि Active-Active में सिर्फ क्या होता है, टीसीपी ट्रैफिक ये होता है, टीसीपी सेशंस ये होता है। फिर zero X double eight nine two ये क्या होता है, सेशन सिंक्रोनाइजेशन के लिए होता है यूज, ठीक है। Zero X double eight nine three ये क्या होता है, एच ए टेलनेट सेशंस के लिए होता है। तो ये सारे टाइप्स ऑफ क्या होते हैं, Heartbeat पैकेट होते हैं। ये सारे हम लोग क्या करेंगे, जब लाइव करेंगे तो उसमें हम लोग इसके थ्रू वायरशार्क के थ्रू देखेंगे इन मैसेजेस को कि उसमें क्या ट्रांसफर हो रहा है, एक्चुअली क्या इंफॉर्मेशन ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है। तो ये था heart heartbeat packet Ethernet type. While configuring HA, we are using two heartbeat interfaces. One is active and one and another is backup. जब भी हम लोग HA configure करते हैं, ठीक है, जब हम लोग HA configure करते हैं, जब हम लोग दो firewall को HA में कॉन्फ़िगर करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, दो Heartbeat और दो HA link configure करते हैं, जिसमें क्या होता है, एक तो जो मतलब फर्स्ट होता है HA वन जो होता है वो प्राइमरी होता है और HA टू जो होता है वो सेकेंडरी होता है। आप सेट भी कर सकते हो, यहाँ पे भी आपका क्या होता है, Priority सेट करने का ऑप्शन आता है। अगर आप जब इंटरफेस का HA इंटरफेस का Priority सेट करोगे, जिसका Priority हाई रहेगा वो पर्टिकुलर इंटरफेस क्या हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा। मतलब कि मान लीजिए कि मैंने HA वन का Priority क्या कर दिया, हाई सेट कर दिया HA टू से, तो HA वन क्या हो जाएगा मेरा, एक्टिव हो जाएगा, एक्टिव H A, H A link हो जाएगा। अगर HA टू का मैंने सेट कर दिया तो HA टू क्या हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा, एक्टिव HA लिंक, ठीक है। तो जिसका भी Priority हाई रहेगा उसको ये as a active HA link consider करेगा और इसमें हम लोग Priority सेट कर सकते हैं, ठीक है। ये सारा कुछ हम लोग लैब में देखने वाले हैं। अब जब भी हम लोग HA का firewall can select up to eight heartbeat interface, हम लोग यहाँ पे जो HA का इंटरफेस है वो अप टू कितना, आठ, आठ इंटरफेस तक हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है।
And that interfaces should be only physical interface, not मतलब कि वो लॉजिकल इंटरफेस नहीं हो सकता, जैसे वीलैन या मतलब कि वैसा कोई इंटरफेस इसमें यूज नहीं हो सकता। हमें फिजिकल इंटरफेस ही यूज करना पड़ेगा। किसके लिए? Heartbeat inter as a heartbeat interface, ठीक है। तो ये तो था क्या होता है एच ए, हमारा एच ए लिंक क्या होता है और Heartbeat पैकेट कितने तरह के मतलब कि ईथरनेट टाइप पैकेट मिलते हैं और क्यों हम लोग एच ए यूज करते हैं, ये हो गया। अब हमारा क्या होता है, इसके बाद आता है H A terminology. Terminology H A terminology में क्या क्या होता है, मतलब कुछ एक पर्टिकुलर टर्म्स होते हैं और उसका मतलब क्या होता है वो हम लोग समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग अगर Failover की बात करें तो Failover में बेसिकली होता क्या है, अगर वन डिवाइस डाउन जाता है तो दूसरा क्या होता है, टेक ओवर कर लेता है। फिर उसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, Failover के नाम से जानते हैं। आप Heartbeat मैसेज के बारे में बात कर लेते हैं। अगर Heartbeat मैसेज की बात करते हैं तो hello messages are send from one peer to another peer to verify the state of the firewall. Firewall का स्टेट वेरीफाई करता है बेसिकली कि firewall एक्टिव है या डाउन चला गया, ठीक है। वो किससे होता है, हेलो और Heartbeat मैसेज से पता चलता है। Use hello messages and heartbeat to verify that the peer firewall is responsive. Peer firewall जो वो रिस्पॉन्स कर रहा है उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, hello and heartbeat message use करते हैं। Heartbeat is an non TCP packet. Heartbeat का जो पैकेट होता है वो नॉन टीसीपी होता है, टीसीपी पैकेट नहीं होता है। Interval for heartbeat is 200 millisecond. Every 200 millisecond के बाद क्या होता है, एक नया Heartbeat मैसेज firewall क्या करता है, अपने पीयर को सेंड कर देता है और चेक करता है। अगर छः सिक्स Heartbeat पैकेट्स, अगर छः Heartbeat Messages का रिस्पॉन्स नहीं आता है उसके पीयर, मतलब कि मान लीजिए कि इस firewall ने क्या किया कि छः रेगुलर मतलब कि छः इसने क्या किया कि Heartbeat Messages भेजा अपने पीयर को और पीयर ने क्या किया, एक का भी रिस्पॉन्स नहीं किया, तो ये ये जो मतलब प्राइमरी ये है firewall है वो समझ लेगा कि जो दूसरा firewall है वो क्या हो गया, डाउन हो गया। मतलब कि छह मैसेजेस का कंटिन्यू अगर रिस्पॉन्स नहीं आएगा तो अपना मतलब जो firewall है वो समझ लेगा कि उसका पीयर जो है वो डाउन हो डाउन हो गया, एक्टिव नहीं है, और वो अपने आप को क्या करेगा, एक्टिव firewall बना लेगा और मास्टर firewall बना लेगा, ठीक है। अब Link Monitoring हम लोग क्या कर सकते हैं, Link Monitoring भी कर सकते हैं, जिसमें फिजिकल इंटरफेस को हम लोग मॉनिटर कर सकते हैं। Physical interfaces to be monitored are grouped, और उसमें क्या एक या एक से ज़्यादा इंटरफेसेस को भी हम लोग ये कर सकते हैं, लिंक ग्रुप को भी ये कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं। Link group can be contain one or more physical interfaces और लिंक्स। लिंक ग्रुप में क्या होगा, एक से ज़्यादा फिजिकल इंटरफेस या लिंक्स हम लोग ये कर सकते हैं। It is gathering trigger when any or all of interfaces or link in group fails.
अच्छा, इट गेटिंग ट्रिगर, ट्रिगर मतलब कि ये कब एक्टिव हो जाता है, इसमें से जो भी हम लोग लिंक या फिजिकल जो भी हम लोग लिंक या फिजिकल इंटरफेस मॉनिटर कर रहे हैं उसमें से एक भी इंटरफेस डाउन चला जाएगा तो ये क्या होगा, ट्रिगर हो जाएगा। अब Priority, Priority के मैंने, Priority का मतलब मैंने बताया था Priority क्या है, बेसिकली एक न्यूमेरिकल वैल्यू है जो क्या करता है एच ए कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग यूज करते हैं, और जिसका, जिस भी इंटरफेस का Priority हम लोग हाई रखते हैं वो, सॉरी, जिस भी firewall का Priority हम लोग हाई रखते हैं वो particular firewall as a master work करता है, और अदर जो firewall होता है वो क्या होता है, जिस मतलब firewall या डिवाइस का Priority हम लोग लो सेट करते हैं वो एज ए स्लैब वर्क करता है, एज ए बैकअप वर्क करता है। Two FortiGate networks firewall are deployed in the active passive with high numerical value. अच्छा, अगर टू FortiGate मतलब हम लोग अगर दो FortiGate firewall को ये करते हैं, HA में कॉन्फ़िगर करते हैं, तो जिसका Priority हाई रहेगा वो क्या एज ए मास्टर वर्क करने लगा, वो क्या हो जाएगा, एक्टिव firewall अपने आप को कंसीडर करने लगेगा, और सेकेंडरी, सेकेंडरी जो firewall है वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, पैसिव हो जाएगा, एज ए स्लैब वर्क करने लगेगा। ठीक है, आगे देखते हैं फिर। अब Session-Pickup, इसमें क्या होता है, Session-Pickup एक अच्छा चीज है। अगर जैसे मैं यहाँ पे समझाता हूँ इस टोपोलॉजी के थ्रू, अगर मान लीजिए कि यहाँ पे कुछ कोई एक सर्वर है, ठीक है, कोई एक सर्वर है जिसका आपने क्या किया कि एसएसएच ले रखा है, और एसएसएच का जो सेशन है वो किसके थ्रू चल रहा है, हमारा एक्टिव firewall के इससे। अगर मान लीजिए कि बाई चांस अगर ये firewall डाउन चला गया तो क्या हमारा वो जो एक, अब तो अगर एसएसएच ले रखा है तो वो क्या टीसीपी सेशन है, तो टीसीपी सेशन है तो यहाँ पे टीसीपी ट्रैफिक है, टीसीपी ट्रैफिक है तो यहाँ पे एक सेशन बना होगा, बट ये firewall डाउन चला जाएगा तो वो क्या टीसीपी सेशन तो ये हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा, और जब ट्रैफिक शिफ्ट होगा हमारे सेकेंडरी firewall पे तो इसको फिर से क्या करना पड़ेगा, एसएसएच करना पड़ेगा इस सर्वर को। बट जब हम लोग टीसीपी सेशन, टीसीपी पिकअप, ये क्या बोला जाता है, Session-Pickup जब हम लोग अलाउ कर देते हैं तो क्या होता है कि जब भी एक्टिव firewall डाउन जाएगा और उस पर जितने भी टीसीपी सेशन बने होंगे उन सारे को हमारा क्या करेगा, हमारा जो सेकेंडरी firewall है वो सारे सेशंस पिकअप कर लेगा, आपको दोबारा कम्युनिकेट करने की जरूरत नहीं होगी। वो जो सेशन बना होता है हमारे प्राइमरी firewall पे, उस सेशन का कॉपी मतलब सिंक में रहता है, उससे वो सेशन जो होता है वो हमारे सेकेंडरी firewall से सिंक में रहता है, और जैसे ही प्राइमरी firewall डाउन गया हमारा सेकेंडरी firewall क्या करेगा, सेम सेशन को पिकअप कर लेगा और फिर से आपको उस पर्टिकुलर रिसोर्स को एसएसएच या मतलब कोई भी जो टीसीपी कोई भी पोर्ट यूज कर रहे हो, कोई भी सेशन यूज कर रहे हो, उसको फिर से रिकनेक्ट नहीं करना पड़ेगा, टीसीपी सेशन एस्टेब्लिश नहीं करना पड़ेगा, वही जो एग्जिस्टिंग टीसीपी सेशन है उसी पे ये वर्क करने लगेगा। तो उसी को हम लोग बोलते हैं टीसीपी जब हम लोग अलाउ करते हैं सेशन Session-Pickup, तो वो क्या करता है, टीसीपी सेशंस को जो हमारा सेकेंडरी firewall है और क्लस्टर यूनिट्स है वो क्या करते हैं, उसको पिकअप कर लेते हैं। और new TCP session is added to primary. कोई भी अगर टीसीपी सेशन प्राइमरी में ऐड होता है तो उसका क्या होता है कि सेशन सिंक हो जाता है किसके साथ, स्लैब फायरवॉल्स के साथ, चाहे वो एक हो या पांच हो, सारे फायरवॉल्स के साथ स्लैब ये हो जाएगा, सिंक हो जाएगा। और जैसे डाउन जाएगा प्राइमरी तो सेशन का डिटेल है ही, सेकेंडरी जो भी फायरवॉल्स हैं वो क्या करते हैं, तुरंत एग्जिस्टिंग सेशन को ही पिकअप कर लेते हैं, इसलिए इसका नाम Session-Pickup है। और इसको हम लोग जब भी अलाउ करते हैं तो ये हमारे टीसीपी सेशंस को स्टेब्लिश्ड रखने में, मतलब कि एनी आउटेज और एनी इसमें एस्टेब्लिश रखने में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। H A override, H A override को बेसिकली हम लोग क्या प्रियम्पशन के नाम से भी जानते हैं। इसको हम लोग सिस्को और अदर मतलब कि पालो अल्टो में हमने प्रियम्पशन के नाम से पढ़ा है। इसमें होता क्या है कि इसमें प्रियम्पशन जब भी हम अलाउ करते हैं तो अगर मान लीजिए कि प्रियम्पशन अलाउ करने के बाद का क्या ये है, सबसे मैं बेसिकली बताता हूँ दो केस, एक तो विदाउट प्रियम्पशन और एक विथ प्रियम्पशन। अगर विदाउट प्रियम्पशन हम लोग एच ए पेयर यूज कर रहे हैं, अगर हमारा प्राइमरी firewall डाउन चला गया तो सेकेंडरी हमारा एक्टिव हो जाएगा, एंड जब प्राइमरी अप आएगा उस केस में भी क्या होगा, हमारा सेकेंडरी firewall ही एक्टिव रहेगा, प्राइमरी firewall वापस एक्टिव नहीं होगा अनटिल कि सेकेंडरी firewall डाउन हो जाए, रिबूट हो जाए या कुछ हो जाए। चाहे इसका Priority हाई हो, चाहे पहले firewall का Priority हाई हो, तब भी ये क्या होगा, ये एक्टिव नहीं आएगा। मैंने क्या बोला कि हम लोग विदाउट प्रियम्पशन अगर यूज कर रहे थे और हमारा प्राइमरी firewall डाउन चला गया और सेकेंडरी अप आ गया और सेकेंडरी क्या एज ए एक्टिव अप आ गया, तो अगर हमारा प्राइमरी firewall रिस्टोर हो जाता है तब भी क्या होगा कि हमारा सेकेंडरी firewall ही क्या होगा, एक्टिव होगा, प्राइमरी firewall एक्टिव नहीं होगा अनटिल कि जो हमारा जो सेकेंडरी firewall है वो डाउन चला जाए, रिबूट हो जाए या कुछ उस पर प्रॉब्लम आ जाए, तभी जाके क्या होगा, हमारा प्राइमरी firewall फिर से एक्टिव आएगा। बट अगर आप प्रियम्पशन ऑन कर देते हो तो प्रियम्पशन ऑन करते ही क्या होगा, प्रियम्पशन ऑन करते ही अगर हमारा प्राइमरी firewall डाउन गया तो सेकेंडरी अप तो आ जाएगा, एक्टिव तो बन जाएगा, बट हमारा जब भी प्राइमरी firewall वापस अप आएगा और इसका Priority हाई रहेगा तो वो ऑटोमेटिकली क्या होगा, बिना स्विच ओवर किए ही क्या होगा, ये ऑटोमेटिक क्या होगा, प्राइमरी firewall प्राइमरी बन जाएगा, एक्टिव बन जाएगा, मास्टर बन जाएगा। ये है प्रियम्पशन का बेस्ट फीचर। इसमें क्या होता है कि जब भी आप मतलब कि firewall डाउन जाता है, दूसरा firewall अप आ जाता है और एक्टिव हो जाता है, बट जब आपका एक्टिव firewall वापस रिस्टोर होता है तो ऑटोमेटिक बिना कोई ट्रैफिक मैनुअल स्विच किए वो ऑटोमेटिक क्या होता है, जो अपना मतलब कि प्राइमरी firewall पहले प्राइमरी था वो फिर से प्राइमरी बन जाता है, ऑटोमेटिक ट्रैफिक स्विच ओवर हो जाता है प्रियम्पशन अगर आप इनेबल करते हो। और उसी प्रियम्पशन को यहाँ पे हम लोग किस नाम से जानते हैं, HA Override के नाम से, ठीक है।
अब हम लोग यूनिकास्ट का बात कर लेते हैं। तो जब भी हम लोग Heartbeat या मतलब कि Heartbeat मैसेज यूज करते हैं तो वो बेसिकली क्या होता है, ब्रॉडकास्ट मैसेज होता है। तो ब्रॉडकास्ट मैसेजेस क्या होता है, फिजिकल फायरवॉल्स में तो सपोर्ट करता है, बट मतलब कि वीएम्स में क्या होता है, ब्रॉडकास्ट जो हमारा ब्रॉडकास्ट मैसेज होता है वो सपोर्ट नहीं करता। वहाँ पे हम लोग को क्या करना पड़ता है, Unicast H A heartbeat configure करना रहता है। तो जब भी आप यूनिकास्ट, यूनिकास्ट का मतलब ये क्या होता है कि आपको ट्रैफिक किसके तरफ भेजना है, किसके तरफ आपको मैसेज भेजना है। तो यूनिकास्ट जब भी हम लोग इनेबल करते हैं तो उसमें पीयर आईपी एड्रेस भी ये करना पड़ता है, हमको देना पड़ता है। तो यूनिकास्ट मैसेज हम लोग का, Unicast H A heartbeat हम लोग कब ये करते हैं, अलाउ करते हैं, तो जब हम वीएम में firewall यूज करते रहते हैं, वीएम प्लेटफॉर्म में यूज करते रहते हैं। तो ये तो था HA का Theory. और अगले वीडियो में हम लोग ये जो हमारा HA का टाइप है, active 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 and active passive, उसके बारे में वन बाई वन करके कवर करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्द ही एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए।